जो मैं भी आप लोगों से बात कर रहा हूँ उसका मैंने हेडिंग डाला है how to handle naughty children. मतलब
मतलब शैतान बच्चे हैं उनको कैसे
हाँ, शैतान बच्चों को कैसे हैंडल किया जाए, कैसे करेंगे हैंडल?
उनके साथ शैतानी करते उनके साथ शैतानी करते
हम्म, उनके साथ शैतानी करके, <clears throat> जैसे वो लोग हैं वैसे शैतानी करके।
मतलब अभी टाइम है।
आप बताइए राम जी।
पहले उसको समझेंगे।
उनको समझेंगे, ठीक है, बाद में समझाएँगे।
और वो क्या चाहते हैं, क्या मतलब तो बात करेंगे।
क्या चाहते हैं से बात करेंगे। कोई इम्तिहान नहीं हो रहा है, हम लोग खाली डिस्कस कर रहे हैं। मैं ऐसा नहीं कि मैं आपको पढ़ाऊँगा, पढ़ा रहा हूँ कुछ। मैं अपनी ऑब्जर्वेशन पिछले एक हफ्ते दस दिन की, चूँकि हमारा पूरा घर डिस्टर्ब रहा है, बल्कि खाली यही नहीं, इलाहाबाद भी डिस्टर्ब रहा है, बब्बू का भी घर डिस्टर्ब रहा है, <clears throat> सब लोग डिस्टर्ब रहे हैं। मतलब रिम्पी के घर पे भी लोग डिस्टर्ब रहे हैं,
हाँ,
सब लोग डिस्टर्ब रहे हैं, और वो सब एक बदमाश बच्चे की वजह से। तो उसको कैसे हैंडल किया जाए, क्योंकि ये जो एक बच्चा है, ऐसे ही हम लोगों के पास हज़ार बच्चे हम चाहते हैं कि हमारे पास आ जाएं,
उससे बात करके
उसको बात करके हम उसे हैंडल कर सकते हैं। <clears throat> आ, मैंने एक चीज़ नोटिस की इस पूरे प्रकरण में कि एक बच्चे की बदमाशी से या naughty पने से हम ऑलमोस्ट सबकी बदमाशी निकल के आ गई बाहर, बाकी सबकी बदमाशी निकल के आ गई, हमारे parents की, हमारे भाई की, हमारे ब्रदर इन लॉ की, आपस में हम लोगों की टीम वालों की, मेरी, रिम्पी की, हम सब भी बदमाश हैं, लेकिन वो छुपी हुई बदमाशी रहती है, <clears throat> दिखती नहीं है। हम बड़े डिसिप्लिन्ड होते हैं, लेकिन जब माहौल थोड़ा सा अनडिसिप्लिन्ड हो जाता है तो उस माहौल में हम भी अनडिसिप्लिन्ड हो जाते हैं,
जो बच्चे हैं उन बच्चों की जैसे
और हम ये सोचते हैं कि बच्चे हमको अनडिसिप्लिन कर रहे हैं। जैसे मान लीजिए हम बैठे हैं, हम किताब पढ़ना चाहते हैं और हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट किताब है वो, उसको पढ़ के हमारा बहुत बड़ा फायदा होने वाला है, लेकिन बच्चा आकर के उस किताब को छीन रहा है। तो अगर मैं उस किताब को बंद करके रख दे रहा हूँ और बोल रहा हूँ कि भैया मैं नहीं पढ़ पाया या काम नहीं कर पाया, तो उसका कारण कौन है? बच्चा।
<clears throat> लेकिन वहीं पर अगर मान लीजिए वो किताब नहीं होती, कोई फार्म होता, उस फार्म को भर के हमको फ्री में लैपटॉप मिलने वाला होता और कल लास्ट डे होती तो हम क्या करते हो सकते? उस बच्चे को बोलते भैया तुम खेलो, हम जा रहे हैं कहीं और बाहर, फार्म भर लेंगे। हम स्कूल में बैठ लेंगे, डॉन बॉस्को में फार्म भर लेंगे, क्योंकि कल हमको उससे बीस हज़ार रुपये का एक लैपटॉप मिलने वाला है फ्री। तो हमारे एक्टिविटी के इंटेंसिटी से और हमारे अपने अंदर, अंदर की वल्नरेबिलिटी से, किस चीज़ से? वल्नरेबिलिटी <clears throat> मतलब हम किसी चीज़ के लिए कितने इसको हिंदी में मुझे बताना मुश्किल है, वल्नरेबल हैं। जैसे लकड़ी जो है जलने के लिए वल्नरेबल है बहुत जल्दी, और लोहा अगर आप जलाने की कोशिश करेंगे तो उतना वल्नरेबल नहीं है। <clears throat> छोटे से होते हैं तो छोटे छोटे बच्चे जो जो हैं वो उनके सामने एक सिगरेट पीजिए तो वो भी स्मोकिंग के वल्नरेबल होते हैं, सिगरेट पी सकते हैं, उनके अंदर में आदत आ सकती है। तो बहुत छोटेपन में हमारे अंदर में ढेर सारी वल्नरेबिलिटी होती है। <clears throat> अभी भी रिम्पी बोल रही थी कि बच्ची अगर यहाँ रहेगी तो उससे फिर पूरा घर डिस्टर्ब होगा, तो इनको कैसे हैंडल करें। तो पता है मेरे मन में क्या सवाल आया कि आशीष भाई तुम अपने आप को कैसे हैंडल करोगे, अपने आप के साथ क्या करोगे। और हैंडल करने का मतलब एक बड़ा इसमें खास है, ये जो हैंडल वर्ड हम लोग बोलते हैं ना, ये बहुत गंदा वर्ड है। हम अपने लिए अगर बोलें कि अपने को हैंडल कैसे करेंगे, हैंडल वर्ड क्यों गंदा है पता है? ऐसा लगता है जैसे शाम को सामान उठा रहे हैं, सामान कैसे ठीक ठीक करेंगे, पेचकस लगाएंगे उसमें, स्क्रू टाइट करना है। लेकिन आदमी का पेचकस तो होता नहीं कि बैठा दिया चलो किताब निकालो बैठो पढ़ो। उसको तो अगर हमने बोल दिया किताब निकाल के बैठे पढ़ो, तब उसके मन में क्या चलेगा। <clears throat> कल छोटी सी घटना हुई, जो गौरी है वो फेसबुक कर रही थी, यहाँ मैं बैठा था, यहीं पर यहीं पर रिम्पी बैठ लेटी हुई थी, उधर कविता लेटी हुई थी और पीछे गौरी छोटे वाले लैपटॉप में फेसबुक कर रही थी और फेसबुक में किसी लड़के के साथ चैटिंग कर रही थी, बातचीत कर रही थी। तो रिम्पी ने कहा क्या कर रही है बेटा, दिखाओ। तो उसने दिखाया, मैंने देखा, मैंने कहा रिम्पी तो लड़की के साथ चैटिंग कर रही है तो उसको क्या करना है, थी बताओ ऐसे कर रही है। फिर मैंने कहा बंद कर दें इसको, उन्होंने कहा बंद कर दीजिए। मैंने बंद करके रख दिया उसको और गौरी वहां पर लेट बैठी रही, गुस्सा भी नहीं थी, बैठी रही। फिर मैंने रिम्पी से बोला, रिम्पी अच्छा ये बताओ उसके मन में इस समय क्या चल रहा होगा, आपके हिसाब से क्या चल रहा होगा उसके मन में?
भी
रख दिया, हट जाएँगे तो तब चलाएँगे। तो मैंने रिम्पी से ये कहा कि इसके मन में एग्जैक्टली यही चल, लेकिन ये चीज़ हमारे मन में नहीं आता कि उसके मन में ये चीज़ चल रहा होगा, क्योंकि अगर ये आता तो हम लोग <clears throat> ये सोल्यूशन नहीं करते इस प्रॉब्लम का। अगर ये प्रॉब्लम है कि बच्ची नहीं मा, बात मान रही है, तो मैंने उनसे पूछा ये हम क्या चाहते हैं कि बच्ची को फेसबुक पर किसी लड़के से बात ना करे, ये चाहते हैं, या हम ये चाहते हैं कि उसको ये एहसास हो कि कौन सी एक्टिविटी करना करने से उसका <clears throat> एवोल्यूशन होगा, ग्रोथ होगा, और कौन सी एक्टिविटी करने से उसका ग्रोथ नहीं होगा, ये चाहते हैं। हम क्या चाहते हैं बच्चे के साथ?
वो चाहते हैं उसका ग्रोथ
ग्रोथ हो, समझदार बने। हम लोग लेकिन क्या करते हैं, <clears throat> पेड़ में पेड़ में पत्ते जो निकलते हैं ना, उसको काट देंगे। अगर पेड़ के पत्ते काट देंगे तो क्या होता है पता है? पेड़ बढ़ेगा।
बढ़ेगा तो पत्तियाँ पत्तियाँ का काट देने से
तो वहाँ से एक जगह जहाँ से एक पत्ती कटी वहाँ पर दो दो पत्ती आएँगी। हाँ, और यही बच्चों के साथ होता है और यही हमारे साथ भी होता है कि अगर हमको कोई रोकता है किसी काम को करने के लिए तो फिर कैसे रोके बच्चों को?
उनको समझाना
सम
उनको पहले समझाएँ प्यार से।
समझाए उनसे बात जैसे
बच्चे तो इतना इंटेलिजेंट होते हैं कि वो तुमसे कुछ छुपा नहीं तो उनको
जैसे जिस जो वो करना चाहते हैं वो आपसे जैसे डरते हैं, पहले तो उनका डर निकालना
उनका डर निकालना पड़ेगा। हाँ,
कि हम बात करें, हम जानते हैं कि तुम ये कर रहे हो, आपको भी पता, उस बच्चे को भी लगे कि मेरे गार्जियन मैं जो कर रहा हूँ सारी जानकारी उनको है।
शुभी कल सुरभि पूछ रही थी <clears throat> कि जो अच्छा अच्छा काम हम करते हैं, गरीबों को दान देते हैं, खाना खिलाते हैं, वो वो किस लिए करते हैं? ये जो हम लोग बता रहे हैं ना, अच्छा अच्छा काम बच्चों को समझाएँ सही गलत, और बच्चों को ये पता रहे कि वो लोग जो भी कर रहे हैं सब हमको पता है, इससे और डर बढ़ेगा कि कम होगा? हम चाहते हैं बच्चा हमसे डरे ना।
तो भैया डर डर जब बढ़ेगा जब हम इसके बारे में जानते जान जाएँगे उसको
ज़रूर डरेगा नहीं तो अपनी बात रख ही नहीं पाएगा।
आपने जो कहा है <clears throat> एकदम जायज़ बात है, और यही आमतौर पे अक्सर माँ बाप कोशिश करते हैं कि हम तुम्हारे दोस्त हैं, हमको अपना समझो और बताओ तुम क्या सच सोच रहे हो। लेकिन ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं जो कितना भी अच्छा दोस्त हो, कितने भी अच्छे माँ बाप हों, जब उनको मालूम पड़ेगा बात यहाँ तक पहुँच गई, तो जो दोस्ती की एक झिल्ली हमने ऊपर लगा रखी है वो झिल्ली उतर जाती है।
तो कुछ नहीं बचा बच्चे के
उसी में बच्चे का दिमाग अपसेट हो।
वो चीज़ अपने अंदर को पहले सही
लेकिन उसके भी पहले अपने अंदर सही करने से पहले हमको पता चलना चाहिए कि हमारे अंदर में है वो, क्योंकि हमारे अंदर में जो चीज़ें सही हैं और जो चीज़ें गलत हैं हमको तो पता नहीं है। हमारे अपने जो वैल्यूज़ हैं कि हमारे लिए हो सकता है दो हज़ार रुपये चोरी करना गलत हो, लेकिन दो रुपये की चोरी करने में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। चलो रुपए चोरी करना हो सकता है गलत है, लेकिन अगर मैं बैठा हूँ, आराम से बैठा हूँ किसी जगह, कुछ नहीं कर रहा हूँ, वो भी गलत हो सकता है। वो ऐसे गलत हो सकता है कि वहाँ पर किसी एक परिस्थिति में मेरा रिस्पॉन्स बहुत इंपॉर्टेंट था और उस समय मेरा रिस्पॉन्स ही नहीं आया। जैसे <clears throat> पिछले साल भर से गौरी को लाने का प्लान बन रहा था, दो साल से बल्कि। तो साल भर पहले बब्बू गया इलाहाबाद, उठा के ले आया। उसके बाद पिछले जब वापस पिताजी ले आए तो मेरा भी प्लान था कि मैं ले आऊँगा ले आऊँगा ले आऊँगा ले आऊँगा, लेकिन वो दो साल से मेरा प्लान टलते जा रहा है, टलते जा रहा है। अब वो सही है कि गलत है? बहुत बार एक्टिविटी गलत होती है, कुछ करना गलत होता है, और बहुत बार कुछ नहीं करना बहुत बहुत गलत होता है।
उसके अंदर जितना गुस्सा था उसको चिड़चिड़ापन जो घर के आते थे वो और भड़के।
और बढ़ती जाएगी। अब जैसे <clears throat> मैंने एग्जाम्पल मैंने क्यों रखा है इस सेशन को अभी भी, क्योंकि पिछले एक हफ्तों में मैंने इवैल्यूएट किया कि मैंने कितना काम किया, मैंने क्या क्या एक्टिविटीज़ की, उसको मैंने लिखा नहीं, बस ऐसे मेंटली देख रहा था कि क्या क्या हुआ।
वो एहसास हो जाता है
अब जैसे छोटी सी चीज़ मैं बताऊं, मैंने सेंटर से सुरभि को फ़ोन किया था कि सुरभि एक पेज बनाओ, इसका नाम होगा बिना दहेज की शादी का पेज फेसबुक पर, और उसमें हम लोग हर उस बंदे की फ़ोटो डालेंगे और नाम डालेंगे और कॉन्टैक्ट नंबर डालेंगे जो कि दहेज के बिना शादी करना चाहता है। ये चीज़ एक हफ्ते पहले, दस दिन पहले मैंने बोला था सुरभि से, लेकिन एक हफ्ते दस दिन में उस एक्टिविटी के बारे में ना मैंने पूछा ना उसने कुछ बताया। जब मैंने कल उससे पूछा तो उसने मुझे फ़ोन पर कहा था कि हाँ बन गया है, और जब कल पूछा तो उसने बताया कि भैया मुझे पेज बनाने नहीं आता। अब इसमें गलती कहाँ है पता है? गलती नहीं है, बट उसको पता ही नहीं चला है कि गलती है। गलती ये है कि अगर उसने मुझे बता दिया होता कि भैया मैं पेज नहीं बना पा रही हूँ दस दिन पहले, तो हम उस एक्टिविटी के लिए उसके ऊपर आश्रित न होते।
तो ये कोई काम है बन गया।
उसने ये क्यों कहा कि बन गया? क्योंकि ये काम उसको, उसको ये काम नंबर वन, ये काम उसको बहुत इंपॉर्टेंट नहीं लगा।
ये ना लगे कि मतलब आप उसको कहो।
उसको लगा वो ठीक है, अच्छा है, अच्छी आइडिया है, बिना दहेज के, बिना दहेज के शादी का अच्छा आइडिया है ये। इससे समाज में कुछ अच्छे अच्छे आइडियाज हैं कि अच्छे अच्छे स्कूल होने चाहिए, गरीबी खत्म होनी चाहिए, पेड़ पौधे लगने चाहिए, ये अच्छे आइडियाज हैं। लेकिन अच्छे आइडियाज आम आदमी के लिए बहुत ताल्लुक नहीं रखते। तो ठीक है, हो जाएगा तो हो जाएगा। यही मैं कह रहा हूं कि हमारे अंदर में जो आलस्य है वो हमको पता ही नहीं चलता कि आलस्य है। वो हमको लगता है कि वो बहुत जेन्युइन और सही कारण से मैं बैठा हूं। सुबह का टाइम है, सर्दी का टाइम है, रात को लाइट नहीं आई, या तो, तो गर्मी का टाइम है, रात भर लाइट नहीं आई, सुबह थोड़ा सा ठंडा होता है तो शरीर कहता है कि थोड़ी देर आराम कर लो।
या मैं <clears throat> कंप्यूटर पर बहुत ज़रूरी काम कर रहा हूँ, अचानक से मुझे एक फ़ोन में फेसबुक पर एक टप करके आवाज़ आई, एसएमएस आया, तो पता चला किसी मेरे दोस्त का एसएमएस है फेसबुक पर। उसको खोला तो फ़ोन स्लो है, तो मैंने अपने कंप्यूटर पे चालू कर दिया फेसबुक। अब उसको जवाब दिया, तब तक से एक फेसबुक इतना कॉम्प्लेक्स चीज़ है कि दस चीज़ें एक साथ आती रहती हैं। वो मैंने खोला, उसको देखा, फिर लगा कि अरे यार ये तो हाँ, एक एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी फोटो आई, उसको चालू किया, उसको उसको फिर धीमे धीमे ड्रिफ्ट होके कहीं और पहुंच गए। और ये इतनी इतने सटल तरीके से होता है, इतने सूक्ष्म तरीके से होता है कि हमको पता ही नहीं चलता। जनुगा में एक बड़ी सुंदर कहानी है, उसमें <clears throat> भगवान विष्णु से नारद कह रहे हैं कि भगवान, ध्यान करना, आपके बारे में सोचना इतना आसान है, आप इतने अच्छे हैं कि कोई भी आपके कोई भी आदमी आपके भक्ति और प्रेम में तो लीन हो सकता है, तो ये आम आदमी कैसे भटक जाते हैं, आपकी भक्ति में क्यों नहीं लीन हो जाते, आपके बारे में क्यों नहीं सोचते रहते, अपना कंसंट्रेशन क्यों नहीं बढ़ाते आपके बारे में सोच सोच कर। तो उन्होंने कहा ये तो बहुत बड़ा बड़ा सवाल है, एक काम करो, थोड़ा सा पहले मुझे पानी पिलाओ यार। गंगा जी के किनारे थे वो लोग, उनको बोला पानी ले आओ। फिर कहानी ऐसी गई कि वो गए नीचे पानी लाने के लिए और वहाँ पर उनको एक एक लड़की दिखाई दी गई, उससे बातचीत में बहस में पड़ गए कि भगवान हैं, ये कह रहे हैं भगवान हैं, वो कह रहे हैं भगवान नहीं है। फिर करते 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 घंटा दो घंटा बीत गया बहस में ही। फिर वो जो लड़की थी उसने विष्णु भगवान का रूप ले लिया, बोला देखा ऐसे भटकता है आदमी। तो <clears throat> मेरा ये पॉइंट है कि अगर हम बच्चों को हैंडल करना चाहते हैं तो हमको अपने आप को हैंडल करना सीखना पड़ेगा। और हैंडल वर्ड गड़बड़ है, अपने आप को साधित या साधना करना सीखना पड़ेगा। और साधना सिंपल सिंपल साधना है कि हम डेली इवैल्यूएट खुद के लिए करें कि मैंने आज <clears throat> मोटे मोटे में क्या कित, क्या काम नहीं किया है, कितना आगे बढ़ा हूं जिंदगी में। <clears throat> ये फीलिंग अपने आप आती है, जैसे खाना खाने के बाद फीलिंग आती है कि पेट भर गया, भूखे पेट में लगता है कि यार बहुत भूख लगी है, खाली है, एक कप चाय पी लीजिए तो भूख नहीं मिटती। ऐसे ही काम जो है आपके आई सेंटर की खुराक है। जब आप ग्रो करते हैं तो आई सेंटर को ये महसूस होता है कि आज कुछ हुआ। किसी दिन मैं बहुत अच्छा लेक्चर देता हूँ तो मुझे उस दिन काफ़ी समय तक के लिए फीलिंग रहती है कि आज कुछ हुआ मेरी ज़िंदगी में, चाहे सामने वाले ने कुछ सीखा चाहे ना सीखा हो, मुझे फीलिंग आती है कि कुछ सीखा और कुछ कहीं कुछ आगे बढ़ गया। तो जब वो इंटेंसिटी, वो त्वरा, जब बुखार मेरे अंदर आना शुरू होगा, जैसे कल रात को जो मैंने लेक्चर दिया उस बच्चे को, उससे मैं बहुत खुश नहीं था, आपके भाई को। मुझे लगा चलो ऐसे ही टाल दिया है काम।
कोई मेरा बॉस नहीं है, कोई मुझसे हिसाब किताब नहीं ले रहा है कि आपने, आपके लेक्चर की क्वालिटी कैसी थी, आपने क्या पढ़ाया, उससे उस बच्चे को समझ में आया। हो सकता है उसको समझ में भी आया हो बहुत कुछ, लेकिन मेरा अपना एक इवैल्यूएशन हो, हो रहा है ऑलमोस्ट रोज रोज कि आशीष भाई आज तुम कहाँ पहुँचे, कहाँ गए। और इसी से <clears throat> मैं बच्चों को हैंडल करना, परिवार को हैंडल करना, माँ बाप को हैंडल करना, सब कुछ यही सोर्स है मेरा। तो कैसे हैंडल करें, मुझे लगता है उसके लिए हम लोग एक तो बुक पकड़ लें। बुक्स इसलिए क्योंकि वो जो हमारे टीचर हैं और डांटते नहीं हैं हमको। जैसे आपने किताब ले ली, मैंने एक जिनुगा ले ली पढ़ने के लिए, अब वो किताब मुझे जब पढ़नी होगी तो पढ़ूँगा, नहीं पढ़नी होगी तो नहीं पढ़ूँगा, वो मुझे डांटेगा नहीं। जो आदमी डांटता नहीं है उसके, उससे पढ़ने में आसान रहता है, और जो डांटता है उससे पढ़ने में लगता है कि यार इसे दूर ही रहो। तो एक किताब लेकर के उसको आप साधना शुरू करिए, एक बार पढ़िए, दो बार पढ़िए, तीन बार पढ़िए। अगर उसमें आपको इंटरेस्ट नहीं आ रहा तो उसको बंद करके रख दीजिए, दूसरी किताब ले लीजिए। किताबों से क्यों? क्योंकि किताब हमको हेल्प करते हैं भटकन को रोकने के लिए। खाली बैठे हैं तो किताब ले लीजिए। प्लस कोई एक्टिविटी, कुछ काम जो आपको लगता है कि मैं इसमें कुछ कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ टीम को या सोसाइटी को, फिलहाल हम लोग जैसे आप लोग जो भी काम कर रहे हैं उसमें है, और उस काम में <clears throat> अपने अंदर अंदर चेक करते रहें कि वो काम कहाँ बढ़ रहा है। जैसे गाड़ी चलाते हैं तो पता चलता है कि हम यहाँ पर पहुँच रहे हैं, और उस, उसमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हम लोग मिस कर रहे हैं पिछले दस दिन से, मैं भी मिस कर रहा हूँ, वो ये है कि ये सवाल पूछना कि ये जो मैं एक्टिविटी कर रहा हूँ वो किस लिए हो रहा है। कि अगर मैं किताब स्कैन कर रहा हूँ या किताब में नाम डाल रहा हूँ तो किस लिए स्कैन हो रहा है, या बच्चों की जो फोटो खींच रहे हैं या हम बच्चों की फीडबैक ले रहे हैं उसका पर्पस क्या है, वो ये आगे क्या होगा। जैसे अगर किताब स्कैन कर ली तो भैया इसका क्या करेंगे, आप लोगों को लगेगा कि ये तो भैया जाने, लेकिन जिस चीज़ के लिए मन में ये आंसर आता है ना वो जाने, वो चीज़ फिर हम लोगों को मोटिवेट नहीं करती आगे काम करने के लिए। तो <clears throat> क्योंकि मैं देख रहा हूँ आप दोनों बहुत मन से और मेहनत से काम कर रहे हैं, लेकिन वो काम अगर मैं करता तो मैं ज़्यादा फास्ट करता, ज़्यादा मन से करता। क्यों? क्योंकि मुझे पता है उससे मुझे क्या करना है आगे। पासपोर्ट का फार्म भरना है तो ठीक है भर देंगे, एक लाइन भरा कुछ अटक गया तो ठीक है पापा से पूछ करके भर लेंगे, लेकिन पता है इस पासपोर्ट पासपोर्ट ऑफिस में पहुंचेगा, पासपोर्ट आएगा तब मेरा टिकट आएगा, तब मैं विदेश जाऊंगा। विदेश जाने के लिए पासपोर्ट बनाए। ऐसे ही स्कैन या बच्चों का फीडबैक या बच्चों की फ़ोटो का पर्पज़ क्या है अगर आपको पता होगा तो आपको डर नहीं लगेगा। आप सोचेंगे चाहे पांच ही बच्चों की फ़ोटो ले लूं, आप ले पाएँगे। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि बहुत हमने ऐसे ऐसे काम किए हैं जिसमें बहुत डरना चाहिए और डर नहीं लगता हमको, और लोग डरेंगे नहीं, तो हमको डर क्यों आ रहा है? क्योंकि हमको पता नहीं कि इससे कितना बड़ा फायदा हो सकता है। कल एक वो बंदा जग्गी वासुदेव के साथ बैठा,
तो एक बार ये हुआ होगा ना तो हमारे स्कूल में बहुत टीचर्स को छुट्टी ले रही थी, उनको जानती भी थी, बात बात नहीं हुआ, हमने कहा कि अगर ले कुछ बोले टीचर्स
हाँ ये एक बंदा था, नहीं नहीं मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ मैं, वो बंदा था, उसको बोलता है कि हम लोग बहुत बोरिंग काम करते हैं, हम लोग इंश्योरेंस बेचते हैं और हाउसिंग लोन देते हैं और बहुत बड़ी कंपनी है उनकी। तो उसने बताया मैं रोज़ बताता हूँ अपने एम्प्लॉयज़ को और आपस में डिस्कस करते हैं कि तुम लोन नहीं दे रहे हो किसी को, तुम किसी को घर बनाने में हेल्प कर रहे हो। उस बंदे के पास अपना घर नहीं है, छत चू रही है, तो तुमसे अगर लोन ले लेगा कोई बंदा तो उसका घर बन जाएगा, लोन भरे चाहे ना भरे वो, तो उसके मन में फीलिंग आती है कि मैं समाज में कोई काम कर रहा हूँ आगे। इंश्योरेंस भी <clears throat> बोलता है कि मैं इंश्योरेंस जब बेचता हूँ तो ये नहीं सोचता हूँ कि मेरे पॉकेट में कितने पैसे आ रहे हैं, मैं ये सोचता हूँ कि कोई बंदा मर जाएगा तो उसके घर वालों का, उसके मरने को तो हम पूरा नहीं कर सकते, वो तो चला गया, लेकिन कुछ तो फाइनेंशियल हेल्प हो सकती है उसकी, ये सोच करके हम इंश्योरेंस बेचते हैं। तो जो एक्टिविटी हम करें उसके बारे में ये आपस में भी डिस्कस करें कि ये भैया पागल हो गए हैं क्या, ये क्यों मुझसे फालतू में स्कैन करा रहे हैं, बजाय ये सोचने के कि बहुत इंटेलिजेंट है, कुछ ना कुछ तो सोचा होगा, अगर कुछ ना कुछ सोचा होगा तो मुझे तो पता चले। या भैया ने फोटो खींचने के लिए कह दिया, बताओ ये भी कोई पागलपन का भूत सवार हो गया है कि तीन हजार लोगों की फोटो खींचो, इसके क्या फायदा? हाँ कभी फायदा होगा, लेकिन कभी फायदा होगा और पता नहीं किस लिए होगा, तो एनर्जी नहीं आएगी काम करने की। फिर एनर्जी जो आएगी, कल मैं राम जी से कह रहा था होमवर्क वाली एनर्जी आएगी, स्कूल से होमवर्क मिलता है ना, पांच पेज होमवर्क करना है, पापा हम लोग को देते थे, बीस ट्रांसलेशन करना है अंग्रेजी to Hindi, English to Hindi, Hindi to English, चुका चुके चुकी, रहा रहे रही वाले, तो उसमें हम लोग करते थे, घसर घसर के करते थे। फिर बाद में थोड़ी देर टीवी देख लिया, थोड़ी देर बातचीत कर ली, थोड़ा चाय पी लिया, फिर करते करते शाम तक करते थे। और मेरे एक भाई साहब थे, वो तो हर सेंटेंस के पीछे एक बड़ा सा गोल गोल लगाते थे। उसने भैया ये क्या है, बोलते सेंटेंस के पीछे फुल स्टॉप लगाया है मैंने। मैंने कहा फुल स्टॉप तो लगाया है, लेकिन इतना बड़ा फुल स्टॉप क्यों लगाया है? मतलब सेंटेंस वाला बाहर भाग नहीं जाएगा, छोटा फुल स्टॉप रहेगा तो पूर्ण विराम नहीं होता, तो पूर्ण विराम मोटा मोटा लगा देते, बोलते सेंटेंस में से पूर्ण विराम वाला भाग जाएगा आगे। मतलब बेसिकली बोर होते थे हम लोग, तो काम घसर घसर के करते करते थे। कल एक बड़ी अच्छी चीज हमने मैंने खोजी है, उसकी मैंने आर्टिकल भी निकाली, उसको स्कैन करेंगे कि अगर जो आप सीख रहे हैं उसकी जिम्मेदारी आपने नहीं ली है तो आप सीख नहीं सकते।
जैसे मैंने बोल दिया कि आपको ये किताब पढ़नी है, सात हैबिट महत्व, महत्वाकांक्षी, महत्वपूर्ण लोगों की, या मैंने आपको बोल दिया मार्केटिंग की किताब पढ़नी है या शिक्षा की किताब पढ़नी है, ये मैं आपकी ज़िम्मेदारी ले रहा हूँ पढ़ाई की। लेकिन जब आप अपनी ज़िम्मेदारी लेंगे पढ़ाई की, तभी आप पढ़ पाएँगे, तभी आपको याद रहेगा। <clears throat> उस बंदे, लड़की ने, उसका बाप गरीब वो था, कचरा इकट्ठा करने वाला, आठ भाई बहन थे, और टीचर जो था उसके, वो स्कूल ऐसा था कि बगल में सब <clears throat> हर महीने में एक मर्डर, लड़ाई झगड़े, रेप ऐसा था। तो, तो स्कूल में भी पढ़ाई अच्छी होती नहीं थी। लेकिन इस बंदे ने सुगत मित्र का लेक्चर देखा, उसको लगा कि बच्चे अपने आप पढ़ें, अपनी ज़िम्मेदारी खुद लें, और डिस्कशन करना शुरू किया, लोगों ने बात करना शुरू किया, और फिर पता नहीं चला, लेकिन एक वो लड़की थी, उसके जब नंबर आए, इम्तिहान इम्तिहान दे दिया, जब लिस्ट निकली तो उसके जो नंबर थे कुछ नौ सौ बहत्तर कुछ नंबर थे हज़ार में से, और इन पूरे नेशनल लेवल का एग्ज़ाम हुआ था। फिर जब देखा गया कि और किसको किसको नौ सौ बहत्तर मिले हैं, तब स्कूल में किसी को नौ सौ बहत्तर नहीं मिले थे, फिर डिस्ट्रिक्ट में किसी को नौ सौ बहत्तर नहीं मिले थे, फिर स्टेट में किसी को नौ सौ बहत्तर नहीं मिले थे, फिर देश में देखा गया पूरे देश में किसी को नौ सौ बहत्तर नहीं मिले थे। उसने पूरे देश का इम्तिहान टॉप किया। तो मेरा पॉइंट ये है कि हम लोग यहाँ से जब जाएँ या अपने घर पे भी रहें तो इसकी चिंता ना करें कि हमारा काम कितना बढ़ रहा है। चिंता इसकी करें कि हम समझ पाएँ काम है क्या हम लोगों का। अभी हम लोग को अपना काम पता नहीं है, क्योंकि जब पता चल जाएगा हम लोगों का काम क्या है तो काम रुकेगा नहीं, और तब बच्चों को हैंडल नहीं करना पड़ेगा, बच्चे अपने आप अपने खुद को हैंडल करेंगे। हमको खाली उनको हेल्प करना पड़ेगा, सपोर्ट करना पड़ेगा। बच्चों को नहीं हैंडल करना है, हमको अपने आप को हैंडल करना है कि हम अपना काम सार्थक तरीके से कुछ कुछ सीख सकें। तो वो कैसे सीख सकते हैं, मैं अभी आप लोगों को एक एक किताब दूँगा, और उन एक एक किताब को पढ़ना मन करे तो पढ़िए, नहीं मन करे तो छोड़ के कुछ और मांगिए मुझसे, भैया इसमें इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, कोई और दीजिए। क्योंकि कम से कम दस किताबें हैं जो आपकी किताब दिमाग में घुस जाएँ तो आपको काम समझ में आ जाएगा, और जब तक वो नहीं आएगा तब तक हम लोग काम खोजते रहेंगे आपको देने के लिए, कुछ करो कुछ करो।